Finally the Rock has come back. जी हाँ दोस्तों, The Rock लौट आए हैं और Roman रेंस वर्सेस Rock के चांसेस डबल हो गए हैं। अभी अभी Smackdown खत्म हुई है ना। एंड गाइस सच्ची बात बताऊं, इससे बेहतरीन, इससे सरप्राइजिंग Smackdown मैंने हिस्ट्री में कभी नहीं देखी, क्योंकि मैंने नहीं एक्सपेक्ट किया था कि आज इतनी बड़ी चीज हो जाएगी, वो भी फ्राइडे नाइट Smackdown में। आज की Smackdown दोस्तों लिटरली पागल करने वाली थी। डेनवर कोलोराडो से लाइव थी, जिसके अंदर सबसे पहले ही हम लोगों को ये रिटर्न देखने को मिल जाता है, जो कि रहता है पैट मैकेफी का। पैट मैकेफी सरप्राइजिंगली वहां आते हैं और गाइस सिंस वहां दोस्तों पैट मैकेफी आए, लिटरली हल्की सी फीलिंग आ गई कि कोई बंदा और रिटर्न करेगा। पैट मैकेफी के आने के साथ दोस्तों सबसे पहले ये चीज कहते हैं कि वो गेम डे को कवरेज देने आ रखे थे, लेकिन उन्होंने सोचा क्यों ना इस सिटी में जब Smackdown हो ही रही है तो बेस्ट क्राउड जो कि वर्ल्ड की है उनसे दो चार हुआ जाए, उनसे बात की जाए। वहां पैट मैकेफी के नाम की चैनल लगती है, पैट मैकेफी आगे कुछ कह पाते कि एंट्री हो जाती है ऑस्टिन थ्योरी की। ऑस्टिन थ्योरी को बू मिलती है, ऑस्टिन थ्योरी आते हैं और ये चीज कहते हैं कि this is not SmackDown, this is Austin Theory live. तुम मेरे साथ हो बच्चा, और सिंस ये फैंस मुझे बू कर रहे हैं, मुझे इनसे फर्क नहीं पड़ता। पैट मैकेफी, मैं बस ये कहना चाहूंगा कि देख, जब मैं 26 का हूं ना तो मैं ये सब कुछ अचीव कर चुका हूं, तू साला जेल में था। और इसके बाद ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं कि मग शॉट तो आ, मेरा नहीं है, लेकिन हाँ मैं मग्स पे हूं, मैं टी शर्ट्स पे हूं, मेरा मर्च बिक रहा है, मैं हर जगह हूं। इसके बाद दोस्तों ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं अच्छा ऐसी बात है, और जिसके बाद दोस्तों जो हमारे अपने ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं हाँ ऐसी ही बात है, और ये जो Smackdown है ये मैं रन कर रहा हूं। वेल, देखो पैट मैकेफी, बात इतनी सी है कि तुम यहां आना डिजर्व नहीं करते हो, और अगर तुम कुछ एक सेकंड्स में यहां से नहीं निकले तो मैं तुम्हें पीटूंगा और इंजर्ड कर दूंगा, तुम अस्पताल में पाए जाओगे, जस्ट लाइक एरन रॉजर्स। इसके बाद दोस्तों हमें ये चीज देखने को मिलती है कि जो पैट मैकेफी है वो चीज कहते हैं कि वो फाइट करने नहीं आ रखे हैं और ये थ्योरी की प्रॉब्लम है। रही बात लोगों की, तो सिंस तुम पीपल को इंसल्ट कर रहे हो, तुम जानते हो पीपल से क्या जुड़ा हुआ है, जिस पर हम लोगों को देखने को मिलती है the people champ the Rock की एंट्री। जनता हो जाती पावर, अब बिल्कुल पागल हो जाती है। और सच्ची बात बताऊं गाइस, यहां मेरे वर्ड्स नहीं निकल रहे हैं, वहां जनता इतनी सरप्राइज थी जितने कि दोस्तों आप और हम, क्योंकि किसी ने नहीं सोचा था The Rock आएंगे। The Rock को एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉप मिलता है, The Rock आते हैं और उनका सॉन्ग दोस्तों बिल्कुल रोंगटे लाने वाला था। The Rock ring के अंदर खड़े होते हैं और गाइज तीनों मैन्स के बीच में दोस्तों हम लोगों को एक हल्का सा मूवमेंट देखने को मिलता है। हर कोई चिल्ला था रॉकी रॉकी, लेकिन उसके बाद holy shit holy shit holy shit, literally दोस्तों वहां ऑस्टिन थ्योरी बिल्कुल सन्ना गए। और उसके बाद वो कुछ कहने की कोशिश करते हैं, रॉक कहते हैं shut your bitch ass up. इसके बाद दोस्तों रॉक कहते हैं कि तुम बिल्कुल भी नहीं जानते हो कि चीजें कैसे वर्क करती है, जिस पर ऑस्टिन थ्योरी उनकी तरफ इस तरीके से देखते हैं और उसके बाद रॉक कहते हैं finally the Rock has come back to Denver, और जनता हो जाती है पागल। और इसके बाद दोस्तों रॉकी रॉकी नाम की चैन लगाती है। इसके बाद दोस्तों ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं कि सिंस तुम लौट आए हो, तुम वही मोमेंट फिर से दे रहे हो, लेकिन तुम्हारे सामने ऑस्टिन वो वाला नहीं है, नया ऑस्टिन है, फ्रेश ऑस्टिन है। और रही बात मेरी, तो मैं जल्द माउंट रश का भी, माउंट रशमोर का भी हिस्सा होने वाला हूं। The Rock कहते हैं कि अच्छा ठीक है, बट द थिंग इज, इसके बाद ऑस्टिन थ्योरी कहते हैं it doesn't matter what you say. इसके बाद रॉक कहते हैं कि नहीं, जो मैं कहता हूं उससे फर्क पड़ता है, it matter what Rock says. इसके बाद वो कहते हैं सिंस तुमने स्टोन कोल्ड स्टीव ऑस्टिन का नाम यहां लाया है, मैं कहना चाहूंगा he is my boy but you are not. Since आप लोग इस जबरौनी को uh, मुझसे पीटता हुआ देखना चाहते हैं तो गिव मी अ हेल या। एक तरीके को दोस्तों उन्होंने स्टोन स्टोन कोल्ड का डायलॉग मार दिया। और उसके बाद दोस्तों जो ऑस्टिन थ्योरी है वो कहते हैं कि तुम कुछ ज्यादा ही बोल रहे हो। The Rock कहते हैं कि देखो मैं जानता हूं तुम कौन हो, मैं जानता हूं तुम हो ऑस्टिन थ्योरी, और तुम आए हो ए टाउन से, जिस पर थ्योरी कहते हैं हाँ हाँ। और इसके बाद The Rock कहते हैं कि तुम नहीं आए हो ए टाउन से, तुम आए हो ए होल से, जिसके बाद लोगों की चैड़ लगती है ए होल के। और उसके बाद The Rock कहते हैं मैं चाहता हूं कि इस साइड के जो लोग हैं वो कहे ऑस्टिन थ्योरी you are, और इस तरफ के लोग कहे एन एस होल, जिस पर दोस्तों वहां you are S हो, you are S हो, इसकी चैन लगती है। ऑस्टिन थ्योरी को बिल्कुल गुस्सा आ जाता है और बिल्कुल लाल हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों The Rock दूसरी साइड की क्राउड को मौका देते हैं। इतना फनी था पूछे ही ना। और उसके बाद ये चीज देखने को मिलती है कि जो हमारे अपने The Rock है वो कहते हैं कि you are S हो, और रही बात तुम्हारी तो तुम्हें मैं बस ये कहना चाहूंगा कि अब सिर्फ तीन सेकंड में मैं तेरा एस किक करने वाला हूं। और इस पर दोस्तों काउंटडाउन जैसे ही बिगिन करते हैं वैसे ऑस्टिन थ्योरी उन पर अटैक कर देते हैं। इस दौरान दोस्तों The Rock जो है उन्हें रोप के ऊपर फेंकते और लगाते तगड़े वाला स्पाइन बस्टर, जनता पागल, और क्या ही मूवमेंट था। The Rock जाते तो, तो पीपल्स एल्बो के लिए पीपल्स एल्बो लगता है, जनता पागल हो जाती है। और उसके बाद दोस्तों वहीं The Rock नहीं रुकते हैं, The Rock दोस्तों फिर मौका देते हैं पैट मैकेफी को। पैट मैकेफी ने भी दोस्तों अपने वाला पीपल्स एल्बो लगाया, लिटरली मूवमेंट बन गया। The Rock is back. And guys अब बात की जाएगी आगे क्या होने वाला है, तो गाइस स्मैकडाउन तो खत्म हो चुकी है और गाइस स्मैकडाउन को आगे हम डिस्कस जरूर करेंगे।
लेकिन अभी के लिए दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं कि The Rock का क्या होने वाला है। सिंस काफी टाइम से दोस्तों मैं कह रहा था The Rock आएंगे, The Rock आएंगे, बहुत से लोगों को विश्वास नहीं था, लेकिन फाइनली दोस्तों अब The Rock आ चुके हैं, तो मुझे कहने की कुछ भी जरूरत नहीं है। The Rock पर क्या अपडेट है कि गाइस The Rock जो है उनका दोस्तों मर्च भी आएगा। एंड यहां दोस्तों जो चीजें जुड़ रही है वो बस यही जुड़ रही है कि वो क्राउन ज्वेल में फेस करने वाले एक बंदे को, और उसका नाम दोस्तों मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। काफी टाइम से दोस्तों मैं थंबनेल पर उन्हें दिखा रहा था, Roman रेंस है वो। और गाइज आप जानते हैं Roman रेंस जो है काफी टाइम से गायब है, और गाइज इस टाइम जो स्टोरी लाइन चल रही है वहां जे उसो उनका साथ छोड़कर जा चुके हैं। सोलो एंड जिमी साथ तो है, लेकिन उनके बीच में भी थोड़ी बहुत खटपट है। लेकिन रिपोर्ट्स क्या बता रही है कि Roman Reigns is scheduled to be part of Crown Jewel, जो कि मेरे हिसाब से 4 नवंबर को होने वाला है शायद। और अगर दोस्तों वहां हमारे अपने Roman रेंस आएंगे तो आ, उनके खिलाफ दोस्तों The Rock से बढ़िया ओपोनेंट कोई नहीं होने वाला है। The Rock लौट आए हैं और इसका रीजन बस यही है कि The Rock जो है उनके लौटने के साथ रेटिंग में भी उछाल आएगा। प्लस दोस्तों अब टीकेओ जो है वो बन चुका है। टीकेओ दोस्तों यूएफसी एंड डब्ल्यूडब्ल्यूई को एक साथ कहा जा रहा है। स्टॉक मार्केट में दोस्तों उछाल की जरूरत है। स्टॉक मार्केट में दोस्तों डब्ल्यू वालों को एक पकड़ बनाने वाली है, बनाने की जरूरत है। और गाइज इसीलिए The Rock को वापस लाया गया है। The Rock लौट आए और गाइज इस टाइम देखा जाए तो Roman रेंस गायब है और कहीं ना कहीं दोस्तों वो एक वो चीज भी कर सकते हैं कि ब्लड लाइन वालों को साथ लेकर दोस्तों कहीं ना कहीं Roman रेंस के खिलाफ दोस्तों एक षड्यंत्र भी रच सकते हैं। लेकिन The Rock को ऐसा करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ब्लड लाइन वाले दोस्तों स्वयं कहीं ना कहीं उन्हें अपना ट्राइबल चीफ मानते हैं। The Rock ने ही दोस्तों कहीं ना कहीं जो हमारे अपने ऊसोज रहते हैं और जो हमारे अपने अनुयायी फैमिली के मेंबर रहते हैं उन्हें वो पहचान दिलाई है। उससे पहले दोस्तों वो उतने मशहूर नहीं हुआ करते थे। बस गाइस बात इतनी सी है कि आज The Rock लौट आए, इवन सीना का भी सेगमेंट रहा है जो कि आगे हम जरूर कवर करेंगे। लेकिन The Rock versus Roman Reigns के चांसेस काफी ज्यादा हैवी हो गए हैं और गाइस मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं। आप कितने एक्साइटेड कमेंट करके जरूर बताएगा। वीडियो आज कितनी थी, आज तक के लिए इतना ही। धन्यवाद, शब्बा खैर।